हमारे साथ हैं प्रमोद कुमार सर्राफ जी, ये नेपाल से आए हुए हैं और इनको बहुत सारी समस्याएं थी। 72 आवर कैंप इन्होंने हमारे यहाँ ज्वाइन किया 3 दिन का। तो ये हमें बताएंगे कि कैसा इन्हें फील हुआ HIIMS में आकर, ठीक है ना, सारी चीज़ें सारी समस्याएं आपको बताएंगे। जी बताइए।
जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर के के सोनी, थैंक यू। आ, मैं ये HIIMS के बारे में नेपाल में कुछ यहाँ से जो लौटे हुए मेरे मित्र थे, उन्होंने बताया कि यहाँ आयुर्वेदिक प्रविधि से बहुत सारे बीमारियों के इलाज होते हैं। तो मेरे, मेरा वेट भी जो है ओवर वेट है। मैं, आ, मेरा वेट यहाँ आने से पहले मेरा वेट 102 के जी 800 ग्राम हाँ था, और ये 3 दिनों के जो ट्रीटमेंट हुए, ये 3 दिन में जो मैंने वेट लॉस किया है वो 2 के जी से ऊपर मैंने वेट लॉस किया है 3 दिन में। और मैं अच्छा फील कर रहा हूँ, आ, क्योंकि ये चीज़ जो है, देखिए आयुर्वेद का पद्धति तो बहुत प्राचीन पद्धति है जिसको कि बहुत सारे लोग भूल चुके थे, है ना। आज यह फिर से उभर के आया है। यह हमारे संस्कृति और हमारे कल्चर का, सनातन धर्म का एक बहुत बड़ा पद्धति, उपचार का पद्धति है, और इसको जो भूले हुए थे आज ये फिर लौट के आ रहा है। इसलिए, आ, मुझे बहुत खुशी है यहाँ आकर के। मैं अपने, आ, पत्नी के साथ आया हूँ और वो भी डायबिटिक है, और उस, उसको वो जो है सो इंसुलिन लेती थी करीब करीब सत्तर, आ, अस्सी यूनिट इन 24 आवर्स, और आज तीन, आज ये दूसरा दिन है कंप्लीट 48 आवर्स की उसकी इंसुलिन बंद हो गई है। ब्लड शुगर लेवल इंसुलिन बंद होने के बाद हल्का सा बढ़ा हुआ है, जो कि इंसुलिन लेने के बाद भी बढ़ा हुआ रहता था। आज वो इंसुलिन नहीं लेने के बाद थोड़ा बहुत बढ़ा हुआ है। तो, आ, पहले इंसुलिन लेते हुए भी करीब करीब 300 से ऊपर आता था, और अभी इंसुलिन नहीं लेने पर फास्टिंग में अभी, आ, दो सौ, दो सौ अस्सी आया हुआ है, है ना,
कितना आ रहा है अभी आपने चेक करवाया? मतलब इंसुलिन के साथ भी ज़्यादा आता था, अभी इंसुलिन के बगैर ही 200।
बगैर भी कम है।
ठीक है।
तो ये अवश्य हम इसको एक डेवलपमेंट समझेंगे और इससे फ़ायदा है।
जो चीज़ यहाँ पर आपको सिखाई गई उस चीज़ को अगर आप प्रॉपर फॉलो करेंगे तो वो भी सही हो जाएगा।
जी। जी। और ये ए, एक चीज़ मैं और भी कहना चाहूँगा, जो फर्स्ट डे हमारे Acharya Manish ji ने कहा था कि भगवान का शब्द जो प्रयोग उन्होंने किया था कि भगवान हम में भी है, और इस चीज़ को जो आगे, तो मैं ये, आ, मैसेज ये भी करना चाहता हूँ कि ये एकदम सही बात है कि भगवान जो पांच तत्व शब्द से बना हुआ है, ये भ से जो है भूमि है जिसका आप इलाज करते हैं, भ से भूमि है।
और इसी चीज़ को आपको फॉलो करना।
भगवान क्या है? भगवान पांच तत्व है, है ना। भ से भूमि है, अ से अग्नि है, है ना, और ग से गगन, आसमान है ना, आकाश है, और वा से वायु है, हवा, और न से नीर है, पानी। तो भगवान शब्द जो बना हुआ है ये पांच शब्दों से बना हुआ है और ये पांच तत्वों से शरीर और संसार बना हुआ है। और आज हम इस चीज़ पर लौट कर आ रहे हैं, इस चीज़ पर सोचने सोचने के लिए हम लोग जो बाध्य हुए हैं, है ना, ये बहुत अच्छा चीज़ है, इसको हम लोगों को बढ़ावा देना चाहिए। और ये सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं, मैं कहूँगा कि मैं नेपाल वासी हूँ, आप नेपाल में भी इस चीज़ को लाइए और वहाँ भी हम लोग मिल करके ज्वाइंटली इसको अगर कुछ कर सकते हैं। हाँ, और मैं एक चीज़ और आपको सेक्रेसी डॉक्टर के के सोनी, आ, मैं अभी तक ये बात को नहीं बताया था।
सोनी। हाँ।
मैं देखना चाहता था कि एक पेशेंट और विजिटर बन करके क्या होता है।
हाँ।
मैं भी मेडिकल प्रोफेशन से जुड़ा हुआ आदमी हूँ।
जी।
मैं एक प्रोफेसर हूँ मेडिकल कॉलेज का, पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल कॉलेज का मैं प्रोफेसर हूँ, और जिसका मैं मेरे प्रैक्टिस जो है करीब करीब थर्टी थ्री इयर्स से मेरी प्रैक्टिस है।
जी।
ट्वेंटी इयर्स में मेडिकल कॉलेज को अपना जीवन दिया है। छः साल में medical college, post graduate medical college का मैं डायरेक्टर रह चुका हूँ, है ना।
जी।
अभी मैं मेडिकल डायरेक्टर एक छोटे से हॉस्पिटल जो है बीरगंज में, आ, मतलब थोड़ा आसा अपना आराम के लिए मैंने चुना है और मैं उसका मेडिकल डायरेक्टर हूँ।
हाँ।
और इस चीज़ को मैं फॉलो करना चाहता था, देखना चाहता था। एलोपैथिक मैं बहुत जानता हूँ, लेकिन Ayurveda में क्या है, है ना, ये तो हमारा प्राचीन मेडिसिन है, इसको लोग भूल चुके थे।
जी।
ठीक है, आधुनिक चीज़ बहुत सारी चीज़ें आती है, है ना, लेकिन पुरानी चीज़ को भूल करके नया चीज़ को अपनाना अच्छी बात है, लेकिन पुरानी चीज़ को भूलना नहीं चाहिए। आज ये इस चीज़ को हम लोग को लेसन लेना चाहिए। Thank you very much.
तो मतलब अच्छा लगा आपको यहाँ आके।
Ji.
Thank you.